ये प्रिंसिपल सेल है और ये इंटरकलेटेड सेल्स है, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं पहले इंटरकलेटेड सेल्स की। इंटरकलेटेड सेल्स दो तरह के होते हैं, एक टाइप ए होती है और एक टाइप बी होती है, ठीक है। पहले ये ऊपर वाला टाइप ए है और ये नीचे वाला टाइप बी है। ऑल राइट, पहले मैं आपको जनरली बताऊँ इन्होंने करना क्या होता है। इंटरकलेटेड सेल्स के अंदर वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड मिलके बाइकार्ब बना रहे होते हैं। बाइकार्ब पर फर्दर टूट के हाइड्रोजन और एच सी ओ थ्री बना रहा होता है, ठीक है। कहानी सारी इसी के गिर्द घूमनी है। टाइप ए टाइप बी के अंदर डिफरेंसेस आ जाएंगे। अ, मैं ट्राई करती हूँ कि मैं आपको डिफरेंट कलर्स में टाइप ए टाइप बी की चीज़ें दिखा दूँ, बाकी क्योंकि चीज़ें मेजॉरिटी ऑफ द चीज़ें सेम है। मसला एक ही है कि एसिडोसिस के अंदर एक सेल काम कर रहा है, बेसिस के एल्कलोसिस के अंदर एक सेल काम कर रहा है, ठीक है। ओके, अब हम देखते हैं कि टाइप ए सेल क्या कर रहा होता है। Type A cell is basically managing the situation of the acidosis, ठीक है। इन सेल्स के पास ना यहाँ पर एक एटीपेज लगा होता है। हम बात करें हैं टाइप ए सेल्स की, एसिडोसिस को ये ट्रीट कर रहे होते हैं, हेल्प कर रहे होते हैं, यानी उसके अंदर मैनेजमेंट के अंदर हेल्प कर रहे होते हैं। तो ये क्या करते हैं कि ये जो हाइड्रोजन यहाँ पर बना होता है इसको यहाँ पर से ट्यूब्यूल के अंदर सिक्रीट कर देते हैं। हाइड्रोजन सिक्रीट हो गया, एटीपेज था ये, ठीक है। और बाइकार्ब को बाहर निक मतलब रीअब्जॉर्ब करना है बाइकार्ब को, तो यहाँ पर उन्होंने एक ट्रांसपोर्टर लगाया होता है जिससे बाइकार्ब जो होता है वो रीअब्जॉर्ब हो रहा होता है, पर इसके साथ ही साथ एक्सचेंज हो रहा होता है क्लोराइड का। क्लोराइड अंदर आ गया कि भाई क्लोराइड बाहर निकालते हैं। अब क्लोराइड के लिए यहाँ पर ट्रांसपोर्टर लगा के मतलब वो चैनल बना के क्लोराइड को बाहर निकाल दिया, ठीक है। हाइड्रोजन आयन किस तरीके से बाहर जा रहा था, एक और तरीका भी है यहाँ पर हाइड्रोजन आयन को बाहर निकालने का। ये हाइड्रोजन आयन को बाहर निकाल रहे होते हैं और साथ हम पोटाशियम को सेल के अंदर लेके आ रहे होते हैं, ठीक है। पोटाशियम को भी तो बाहर निकालना पड़ेगा, तो पोटाशियम के लिए यहाँ पर ट्रांसपोर्टर लगा देते हैं, ठीक है। मसला क्या था? मसला था कि एसिडोसिस हुआ हुआ, हाइड्रोजन बहुत ज़्यादा हुआ हुआ, हाइड्रोजन को निकालने के लिए यहाँ पर एक एटीपेज है और यहाँ पर एक और ट्रांसपोर्टर है जो कि हाइड्रोजन को सिक्रीट कर रहा है ट्यूब्यूल के अंदर ताकि वो यूरिन का पार्ट बन जाए, लेकिन इसके बदले हमें पोटाशियम को अंदर लाना पड़ता है। हमने बाइकार्ब को रीअब्जॉर्ब कराना है, इसके बदले क्लोराइड अंदर आ जाता है। तो भाई इन दोनों के क्लोराइड और पोटाशियम के ट्रांसपोर्टर एडजस्ट कर दें। आपने देखना है कि किस साइड पर करना है, लेमिनल साइड पर या फिर बेसोलेटरल साइड पर। अब हम आते हैं दूसरी साइड में, दूसरी तरफ कि एल्कलोसिस हुआ हुआ है। एल्कलोसिस की कंडीशन है, सीन वही है कि बाइकार्ब की फॉर्म जो आइन है कार्बोनिक एसिड बनेगा पहले, ठीक है, फिर उसके बाद बाइकार्ब बन जाएगा और साथ एक हाइड्रोजन आयन बन जाएगा। इस केस में हमने बाइकार्ब को बाहर निकालना होता है, तो यहाँ पर हमारे पास पेंडरिन प्रोटीन होती है जो कि बाइकार्ब को यहाँ पर निकाल रही है, लेकिन इसके बदले क्लोराइड अंदर जा रहा होता है, ठीक है। वही वाला सीन नहीं हो गया। यहाँ पर दूसरी तरफ क्या हो रहा होगा, अब यहाँ पर हमने एटीपी जो है, सॉरी जो हाइड्रोजन है उसको अंदर लेके जाना है ताकि रीअब्जॉर्ब कराना है उसको। तो यहाँ पर एटीपेज होगा जो कि हाइड्रोजन को रीअब्जॉर्ब करा रहे हैं। साथ ही साथ ये वाला जो सीन है ना, ये कहाँ गया, ये वाला कि हाइड्रोजन अंदर जा रहा है, रीअब्जॉर्ब हो रहा है और पोटाशियम यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। तो पोटाशियम यहाँ पर एक्स्ट्रा आ रहा है और क्लोराइड यहाँ पर एक्स्ट्रा आ रहा है, तो पोटाशियम के लिए यहाँ पर आपने वो लगा के चैनल बना के पोटाशियम को बाहर निकाल दिया।
यहाँ पर क्या किया, क्लोराइड के चैनल बना के क्लोराइड को बाहर निकाल दिया। कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ से आ रही है, अभी इंटरस्टिशियम में पड़ी हुई थी, कार्बन डाइऑक्साइड इंटरस्टिशियम से आ रही है, ठीक हो गया। इंटरकलेटेड सेल्स की कहानी खत्म हो गई। आते हैं प्रिंसिपल सेल पर। अच्छा जी, प्रिंसिपल सेल क्या कर रहे होते हैं, प्रिंसिपल सेल के पास यहाँ पर एक स्पेशल चीज़ लगी होती है जो कि सोडियम को इसके अंदर लेके आ रही है। जब यहाँ पर आता है ना तो हमारे पास कोई तीन से सात परसेंट ऑफ द सोडियम होता है, ठीक है, जब अवेलेबल होता है, जब फिल्ट्रेट यहाँ पर पहुँचता है, तो यानी इसने बिल्कुल फाइनल अमेंडमेंट करनी होती है फिल्ट्रेट के अंदर कि भाई सोडियम कितना होना चाहिए, वाटर कितना होना चाहिए। सोडियम आ रहा है तो पानी ना आए, ऐसा हो नहीं सकता, वाटर भी साथ आता है, ठीक है। एटी पेज मैंने आपको बताया सोडियम पोटाशियम हर जगह रीनल ट्यूबुल में लगे हुए हैं, ठीक है, बेसोलेटरल मेम्ब्रेन पर। तीन एन ए बाहर जा रहे हैं, दो के अंदर आ रहे हैं, ठीक है। ये वाला सारा सीन है, के अंदर आ रहा है, के को निकालना है, यहाँ पर के के लिए चैनल बना दिया, ठीक है। बात करें हम कि what is effect of aldosterone and ADH on the renal tubular absorption या secretion, तो हम बात करेंगे कि प्रिंसिपल सेल्स की। अगर मैं आपको सेल का थोड़ा सा वो अंदर से न्यूक्लियस वगैरह दिखाऊं तो न्यूक्लियस के अंदर ये न्यूक्लियस इसका पड़ा होता है, इसके अंदर इसके डीएनए पड़ा होता है, डीएनए के अंदर इसके पास जीन्स पड़ी होती हैं, फॉर एग्जांपल तीन जीन्स। यहाँ पर इसके पास एक रिसेप्टर पड़ा होता है, किस चीज़ का, एल्डोस्टेरोन का। एल्डोस्टेरोन आया है, वो अंदर आ गया, उसने आके क्या किया, उसने आके इसको यहाँ पर एक्टिवेट कर दिया, न्यूक्लियर न्यूक्लियस के जो जीन्स हैं वो एक्टिवेट कर दी हैं। अब ये तीनों जीन्स एक्टिवेट हो जाती हैं। ये तीन आपके पास चीज़ें पड़ी हुई हैं ना, एक सोडियम को अंदर लेके आने वाला, एक पोटाशियम को बाहर लेके जाने वाला है और एक ये एटीपेज है। तो इन तीनों ने क्या करना होता है, इन तीनों ने इन्हीं तीन प्रोटीन्स की ज़्यादा सिंथेसिस करनी होती है। एक है सोडियम का ट्रांसपोर्टर जो कि सोडियम को ट्रांसपोर्ट कर रहा है इनटू द प्रिंसिपल सेल, एक पोटाशियम का ट्रांसपोर्टर है जो कि पोटाशियम की secretion करवा रहा है और एक एन ए के एटीपेज है, ठीक है। प्रिंसिपल सेल है, ठीक है। होता क्या है कि हमारे पास सेल की बेसोलेटरल साइड पर एक्वापोरिन वन लगे होते हैं, ठीक है। वन टू ना Guyton में देख लीजिएगा, बस Guyton से कंफर्म कर लीजिएगा, वन टू थ्री फोर जो एक्वापोरिन्स की उन्होंने वहाँ पर लिखी हुई है, ठीक है। ये ल्यूमेन होता है ऑफ द ट्यूब्यूल है। अच्छा, हमें चाहिए, हमने क्या करना होता है, एडीएच का काम किया है, उसने वाटर को रीअब्जॉर्ब कराना होता है। एक्वापोरिन मैंने आपको कहाँ बताया लगे हुए हैं, एक्वापोरिन बेसोलेटरल साइड पर लगे हुए हैं, ठीक है। और दूसरे एक्वापोरिन्स होते हैं जो कि यहाँ पर अंदर वेसिकल की फॉर्म में एक्वापोरिन लगे होते हैं। अब एक्वापोरिन के यहाँ पर एक ट्रांसपोर्ट प्रोटीन लगी होती है, ठीक है, वेसिकल पर ही। अच्छा जी, ठीक हो गया। होता क्या है, इसके पास रिसेप्टर्स होते हैं फॉर द एडीएच इस प्रिंसिपल सेल पर। यहाँ पर इसके पास रिसेप्टर होते हैं, एडीएच यहाँ पर आके लग जाता है। एडीएच अंदर क्या करता है, जी प्रोटीन को एक्टिवेट करता है। यहाँ पर मैं आपको बताती हूँ, जी प्रोटीन एक्टिवेट हो गई, जी प्रोटीन ने जाके एडेनाइल साइक्लेज जो होता है उसको एक्टिवेट किया, उसने एटीपी से ज़्यादा सारा सी ए एम पी बनाया, सी ए एम पी ने पी के ए को कहा कि एक्टिव हो जाओ, पी के ए ने जो था ये जो ट्रांसपोर्ट प्रोटीन्स लगी हुई है ना इनको फॉस्फोराइलेट कर दिया, ठीक है। ये फॉस्फोराइलेटेड ट्रांसपोर्ट प्रोटीन्स होती हैं वो फ़ौरन से एक्वापोरिन्स जो हैं वो आकर ल्यूमिनल साइड पर इंसर्ट करती हैं, जिससे फ़ौरन से वाटर की रीअब्जॉर्प्शन होने लग जाती है।
सो और यूरिन हाइपरऑस्मोटिक प्रोड्यूस होने लग जाता है, ठीक है। अच्छा जी, अब हम बात करते हैं कि मेडुलरी कलेक्टिंग डक्ट्स के साथ क्या सलूक हो रहा होता है। मेडुलरी कलेक्टिंग डक्ट्स का जो सारा होता है ना फंक्शन वगैरह या जो उसके अंदर मस जो सारा सिनेरियो होता है वो सिमिलर, उसके जो कुछ फंक्शंस होते हैं वो इंटरकलेटेड सेल जैसे होते हैं और कुछ फंक्शन वहाँ पर जो हो रहे होते हैं प्रिंसिपल सेल जैसे होते हैं, ठीक है। अगर मैं आपको ये बनाऊँ, ये मेडुलरी कलेक्टिंग डक्ट है, तो मेडुलरी कलेक्टिंग डक्ट के अंदर क्या हो रहा होता है कि भाई इससे वाटर बाहर आ रहा होता है, सोडियम बाहर आ रहा होता है, पोटाशियम अंदर जा रहा है, हाइड्रोजन अंदर जा रहा है और बाइकार्ब बाहर आ रहा है, ठीक है। पर इसकी अपनी क्या चीज़ है, तो इसकी अपनी चीज़ जो है वो यहाँ पर यूरिया ट्रांसपोर्टर्स लगे हुए हैं। यूरिया को ये उठा उठा के बाहर फेंकता है, ठीक है। क्यों इतने आराम से क्यों कर रहा है यूरिया? भाई मसला पता है क्या है? मसला ये है कि थिक असेंडिंग जो था ना पार्ट ऑफ द ट्यूब्यूल, वो डीसीटी वो भी, और जो कलेक्टिंग डक्ट है कॉर्टिकल पोर्शन की वो भी, ये सारे तो अलाउ नहीं कर रहे थे यूरिया को कहीं भी मूव करने के लिए, ठीक है। यूरिया को से इम्पर्मिएबल थे कम्प्लीटली, तो यूरिया इतने देर से चुप करके बैठा हुआ था, तो अब यूरिया को यहाँ पर ट्रांसपोर्टर्स नजर आए तो यूरिया फ़ौरन से बाहर आ जाता है, इंटरस्टिशियम के अंदर आ जाता है। पर यूरिया को पता नहीं है उसके साथ होने क्या वाला है। असल में जो लूप ऑफ हेनले होती है, this is medullary collecting duct, ऊपर कॉर्टिकल कलेक्टिंग डक्ट होगी, ऊपर यहाँ पर डीसीटी होगा, और ये लूप मैंने बना दी है loop of Henle. Loop of Henle के अंदर से हम यूरिया को वापस अंदर भेज रहे होते हैं, ठीक है। ट्रांसपोर्टर्स वगैरह जो है वो Guyton से देख लें। और ये जो यहाँ पर सारी खिचड़ी पक रही है, यूरिया निकल के वापस अंदर जा रहा है, इसे कहते कह रहे होते हैं यूरिया रिसाइकलिंग। और ये जो सारी चीज़ें यहाँ पर हो रही हैं, जो कुछ प्रिंसिपल सेल और कुछ इंटरकलेटेड सेल जैसी हैं, एल्डोस्टेरॉन इसको फर्दर स्टिमुलेट कर रहा होता है इस एक्टिविटी को कि वो सॉल्ट को कर ले, और एडीएच जो होती है वो वाटर की परमेबिलिटी को यहाँ पर भी कंट्रोल कर रहा होता है।